Twin flame journey and divine union. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, एक बार फिर से twin flame journey के बारे में जो है ये मेरा वीडियो है। बहुत ज़्यादा वीडियोस इस टॉपिक पे मैं शेयर नहीं करती अब, लेकिन जो है आज मुझे बिल्कुल गाइडेंस आ रही है कि मैं इसके बारे में बात करूँ। आज जो है शुक्रवार है, फ्राइडे है, माता लक्ष्मी का दिन है, वीनस शुक्र का दिन है। शुक्र को जो है प्रेम से जोड़ के देखा जाता है। Twin flame journey को भी प्रेम और मिलन से जोड़ के देखा जाता है। तो आज से अच्छा दिन नहीं हो सकता इस विषय पे बात करने के लिए। और मुझ-, और मुझे गाइडेंस भी आ रही है कि आज मैं इस बारे में फिर से बात करूँ। Twin flame journey जो है इसे Divine journey या स्पिरिचुअल जर्नी से जोड़ के देखा जाता है। इस ट्विन फ्लेम कॉन्सेप्ट को, इस जर्नी को जो लोग मानते हैं कि हाँ ऐसी कोई जर्नी है, होती है, उसमें दो तरीके के लोग मैंने देखे। फर्स्ट वो लोग हैं जो ये मानते हैं कि कोई उनका डिवाइन पार्टनर है, कोई उनका ट्विन फ्लेम है और दो शरीरों में एक ही आत्मा है। उनके आने के बाद उनकी ज़िंदगी में बहुत परिवर्तन होने लगे, वो स्पिरिचुअल होने लगे, बहुत बदलाव आया, बहुत ट्रांसफॉर्मेशन आया। उनके पार्टनर की वजह से बहुत सी अच्छी बुरी चीज़ें जो है उनके सरफेस पर आई, उन्हें अपनी पोटेंशियल्स समझ आई, उन्हें जो अपने अंदर नेगेटिविटीज़ थी वो भी दिखने लगी। इन सब गलत चीज़ों को रिलीज़ करने के लिए उन्होंने जो है काफ़ी कुछ किया, काफ़ी कुछ कर रहे हैं। इन लोगों की ज़िंदगी में ऐसे लोग भी आए जिन्होंने इन्हें ये समझाया कि तुम्हें इस पर्सन के साथ जो है यूनियन में आना है। सो ऐसे मेंटोर्स, ऐसे टीचर्स भी इनके जीवन में आए। इसके अलावा कुछ ऐसी किताबें भी, बुक्स भी इनके हाथ लगी हैं जिनको पढ़ के इनका ये विश्वास कि हाँ कोई ट्विन फ्लेम होता है, बाहर से कोई पर्सन है जो आपकी ट्विन फ्लेम है या आपका डिवाइन पार्टनर है। तो कई चीज़ें हैं और बहुत ज़्यादा प्रेम है इन लोगों के अंदर, बहुत ज़्यादा डिज़ायर है, बहुत इमोशनल भी हैं ये लोग। अपने डिवाइन काउंटर पार्ट से मिलने के बाद, अपने ट्विन फ्लेम से मिलने के बाद इन्हें बहुत ज़्यादा उस पर्सन के साथ एक सोल कनेक्टिविटी फील हुई। उस पर्सन से मिलके इन्हें ऐसा लगा कि बहुत जन्मों से, न जाने कब से ये इस पर्सन को जानते हैं।
सो बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा इमोशंस, बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी ये लोग फील करते हैं अपने पर्सन के लिए और उसे पाने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स भी डाल रहे हैं। Meditation, inner work, shadow work बहुत कुछ कर रहे हैं। इसके अलावा इन्हें यूनिवर्स से भी बहुत ज़्यादा संकेत मिलते हैं अपने पर्सन को लेके या अपने यूनियन को लेके। बहुत ज़्यादा इनको जो है सिंक्रोनिसिटी, साइन, संकेत भी जो है वो मिलते रहते हैं। अब ये तो हुई इन लोगों की बात कि जो ये बिल्कुल बिल्कुल पक्का विश्वास है कि हाँ है उनका ट्विन फ्लेम और उसे उन्हें पाना है, उसके साथ यूनियन होना ज़रूरी है। अब एक और तरीके के लोग हैं जो बिल्कुल ये मानते हैं कि ये जो twin flame journey है, ये जो अर्धनारेश्वर जर्नी है, ये जो शक्ति और शिव के मिलन की जर्नी है, ये external नहीं है। ये किसी बाहर के व्यक्ति के बारे में बात नहीं हो रही है। कोई बाहर की स्त्री पुरुष उनका डिवाइन काउंटर पार्ट नहीं है। उनका ये मानना है कि बाहर से जो भी लोग हैं जिनके साथ भी उनका संबंध है, कनेक्शन है, अटैचमेंट है, प्रेम है, इच्छा है, ये सब उनकी पिछले जन्मों के कार्मिक अकाउंट्स हैं। अर्धनारेश्वर जर्नी को, twin flame journey को वो मानते हैं, लेकिन वो मानते ऐसे हैं कि वो ये कहते हैं कि ये मेरे अंदर की शक्ति, स्ट्रेंथ और मेरे अंदर के शिव कॉन्शियसनेस, चेतना की बात हो रही है, ये मिलन मेरे अंदर ही होगा। मुझे बस अपने ऊपर काम करना है, मुझे मेरा शुद्धिकरण करना है। बाहर से लोग आएँगे जिनके थ्रू मुझे यूनिवर्स समय-समय पर कुछ चीज़ें मिरर कराएँगे, मेरी पोटेंशियल्स या मेरी डार्कनेस मुझे दिखाएँगे। अपनी पोटेंशियल्स को मुझे एक्सप्रेस करना है, अपने सेल्फ से मुझे जुड़े रहना है और अपने अंदर की डार्कनेस को मुझे रिलीज़ करना है, अपने ऊपर काम करना है। तो ये भी कई लोगों का जो है पूरा विश्वास है कि कोई बाहर से कोई पुरुष स्त्री उनका ट्विन फ्लेम नहीं है, मेरे अंदर की शक्ति और मेरे अंदर के शिव के मिलन की बात हो रही है। तो ये विश्वास के साथ भी कई लोग इस कॉन्सेप्ट को, इस जर्नी को जी रहे हैं, मान रहे हैं, इनर वर्क कर रहे हैं, स्पिरिचुअल रूटीन्स में हैं।
दोस्तों, आप मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, आप किस चीज़ को मानते हो, पहले वाले को या सेकंड वालों को? वो लोग जो ये मानते हैं कि बाहर से उनका कोई ट्विन फ्लेम है, या फिर वो लोग जो ये मानते हैं कि ये जर्नी मेरी Internal है, ये मेरे अंदर की यात्रा की बात हो रही है, आत्मा के परमात्मा से मिलन की बात हो रही है, यहाँ कोई लड़ाई झगड़ा बहस वाली बात नहीं होनी चाहिए। अब तो पाँच सालों में कई चीज़ों को समझने के बाद मुझे समझ आया, हर किसी की यात्रा है, हर किसी की जो है अपने लेसन्स लर्निंग है, हर किसी को कई चीज़ें समझनी है, अलग-अलग लोगों का अलग-अलग कॉन्शियसनेस लेवल है, अलग-अलग तरीके से लोग सोच रहे हैं, कई चीज़ों को मान रहे हैं। हमें किसी पे कुछ नहीं थोपना, हमें किसी को मजबूर नहीं करना किसी चीज़ के लिए कि जो मैं मानती हूँ मानता हूँ वही तुम मानो, ठीक है। ये तो यात्रा है और जो सही से काम कर रहा होगा उसे अपने आप ही चीज़ें समझ आएंगी, अनफोल्ड होंगी कई चीज़ें, जो उसे मिलना है वो मिल जाएगा। जो एक्चुअल में उसकी डीप डिज़ायर्स हैं वो पूरी होंगी अगर वो सही डायरेक्शन में है, सही तरीके से अपने ऊपर काम कर रहा है, कर रही है। तो उसमें कोई बहस या ज़बरदस्ती किसी को ये प्रूफ करना कि नहीं ये जर्नी ये है, नहीं ये जर्नी ये है, अब ये वाली कोई बात नहीं है। इन पाँच छः सालों में मैंने ये दो तरीके के लोग देखे, दोनों ही प्रेम की बात कर रहे हैं, दोनों ही यूनियन की बात कर रहे हैं। बस एक जो है वो बाहर से यूनियन चाहता है, चाहती है अपने पर्सन के साथ, और एक जो है वो अपने अंदर मिलन चाहती है या चाहता है। अब ये लोग जो इस जर्नी को Internal मानते हैं उन्हें भी बहुत संकेत मिलते हैं, उन, उन्हें भी यूनिवर्स जो है बहुत गाइड करते हैं और उनके सामने भी ऐसे दर्शन, बुक्स, ऐसा बहुत कुछ सामने आता है जो कि ये बताता है कि ये जर्नी Internal है। आप लोग किस चीज़ पर बिलीव करते हो कि ये जर्नी Internal है या फिर बाहर से external है? कहाँ यूनियन ज़रूरी है, अंदर या फिर बाहर? किस तरफ ज़्यादा एफर्ट्स लगाएं, अपने अंदर या बाहर किसी और पे? अब ये जो दोनों लोग हैं ये दोनों ही प्रेम की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक किसी से प्रेम करता है या करती है बाहर से, और एक अप, अपने अंदर ईश्वर को ढूंढ रहे हैं, उन तक पहुंचना चाहते हैं, उनसे मिलन चाहते हैं, और वो इस तरीके से प्रेम को जो है इंटरनली महसूस कर रहे हैं।
दोनों प्रेम की बात कर रहे हैं। कौन सा प्रेम जो है वो प्योर लव है या सत्य है? प्रेम, प्यार को शुक्र से जोड़ के देखा जाता है। आगे मैं जो है आपको Astrology के माध्यम से वो शेयर करूँगी जो मैंने ऑब्ज़र्व किया पिछले पाँच सालों में लोगों के चार्ट्स देखते हुए, इतना सारा जो मैंने रिसर्च किया। कई लोग आए मेरे पास जो मानते थे कि वो twin flame journey में हैं। इनमें बहुत ज़्यादा लोग ये थे कि कोई बाहर से कोई पर्सन है, और कुछ लोग ऐसे भी थे जो ये मान रहे थे कि ये जर्नी तो Internal है। दोनों के बीच में जो मैंने सबसे बड़ा डिफरेंस देखा वो ये था कि जो लोग बाहर से मानते हैं कि कोई उनका ट्विन फ्लेम है, इनमें एक बेचैनी, एक ओवर इमोशंस, एक इंतज़ार, एक बड़ी डिज़ायर मैंने महसूस करी। पर जो लोग ये मान रहे थे कि ये जर्नी में हम बिलीव करते हैं, Ardhanarishvara concept, divine journey, twin flame journey, इसमें हम बिलीव करते हैं, लेकिन ये Internal है, इनमें मैंने एक सुकून, पीस, एक जॉयफुल स्टेट देखा, अपने आप में खुश, मगन, अकेले में भी खुद को अकेला फील नहीं कर रहे हैं, हर वक्त यूनिवर्स के साथ कनेक्टेड फील करते हैं। एक अजीब सी खुशी इनके अंदर मैंने महसूस करी है। तो दोनों ही प्रेम को मानते हैं, लेकिन बस एक अंदर प्रेम को महसूस कर रहा है और एक जो है बाहर से। दोनों ही बहुत, मैंने देखा कि एक, एक अलग सी, कुछ अलग सी बात है दोनों में ही, एक अजीब सी प्योरिटी, मासूमियत, इवन थोड़ा बचपना भी मैंने जो है महसूस किया। दोनों प्रेम की बात कर रहे हैं तो प्रेम जो है वो शुक्र है, वीनस है। मेरे सामने जो चीज़ें निकल के आई पिछले पाँच सालों में, इतना ज़्यादा लोगों के Astrology चार्ट्स देखने के बाद, उनकी बातें सुनने के बाद, उनके विश्वास से जो भी वो कह रहे हैं, आध्यात्मिक जर्नी को मानते हुए, आध्यात्मिक प्रैक्टिस करते हुए जो वो आगे बढ़ रहे हैं, तो जो चीज़ें मेरे सामने निकल के आई हैं Astrology के माध्यम से, वो मैं आपके साथ यहाँ पर जो है शेयर करती हूँ। मैंने देखा कि वो लोग जो ये मानते हैं, पूरे विश्वास से मान रहे हैं कि ये जर्नी Internal है, ऐसे लोगों का मैंने देखा उनके Astrology चार्ट्स में कि जो शुक्र है, जो कि प्रेम का प्लैनेट है, ग्रह है, वो या तो बुध के साथ था, मरकुरी के साथ,
या तो देवगुरु बृहस्पति के साथ था।
जिनका भी शुक्र मैंने देखा कि बुध के साथ है,
या फिर शुक्र गुरु के साथ है।
या फिर शुक्र जो है बहुत ही ज़्यादा प्योर होके, प्योर मतलब कोई नेगेटिव एस्पेक्ट उसके ऊपर नहीं है, वेल प्लेस्ड है, अपने अच्छे स्थानों पर प्लेस्ड है। शुक्र अपनी उच्च राशि में है, बारह नंबर राशि पाइसिस मीन, या फिर अपनी स्वयं की राशि में है। तो शुक्र प्योर स्थिति में बैठा हुआ है कुंडली में, अपने अच्छे स्थान पे बैठा हुआ है, अपनी राशि या अपनी उच्च राशि में है, या फिर बुध के साथ है, लक्ष्मी नारायण योग बना के, या फिर बृहस्पति के साथ है। तो ऐसे सभी लोगों में मैंने ये पाया कि इस प्रेम को, इस ट्विन फ्लेम कॉन्सेप्ट को, इस जर्नी को वो बहुत डिवाइन लेवल पे, बहुत Divine journey के लेवल पे तो ले ही रहे हैं, बहुत ज्ञान ये लोग इकट्ठा कर रहे हैं, परंतु ये मानते हैं ज़्यादातर लोग कि ये जर्नी Internal है, ये आत्मा के परमात्मा से मिलन की जर्नी है। और इन लोगों में मैंने ये देखा कि इनके अंदर एक शांति है, सुकून है, जॉय है। बाहर से भी इनका माहौल जो है वो सही है, मतलब जिन भी लोगों के साथ ये जुड़े हुए हैं वो लोगों के साथ भी इनका एक सामंजस्य बना हुआ है, एक खुश हैं ये उनके साथ भी। लेकिन इनका ये बिलीव है कि ये जो भी लक्ष्मी नारायण या शक्ति शिव, राधा कृष्णा की जो ये जर्नी है, ये सारी अंदर की बात हो रही है। तो ये चीज़ मेरे सामने बहुत साफ-साफ जो है
निकल के आई Astrology चार्ट्स को देख के।
अब वो लोग जो बहुत प्यार में हैं, किसी से मिले, उससे मिल के उन्हें बहुत सोल कनेक्टिविटी फील हुई, लगा कि इस पर्सन को मैं जानता हूँ, उसकी आँखों में देख के ऐसा लगा कि जन्मों का रिश्ता है, है ये ये पहली बार हम एक दूसरे से नहीं मिल रहे हैं। और ये म्यूचुअल रहा है कई लोगों के बीच में, यानी कि जो उन्हें महसूस हो रहा है वही कुछ उनके पर्सन को भी उनके लिए महसूस हुआ। दोनों को डीप लेवल पे सोल कनेक्टिविटी फील हो रही है, दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, पर मिलना बिछड़ना ये सब खेल उनके जीवन में जो है चलता ही रहता है।
एक दूसरे से ही प्यार पर एक दूसरे के साथ ही जो है लड़ना झगड़ना,
मन मुटाव की स्थिति बनी रहती है। एक दूसरे को छोड़ भी नहीं सकते और एक दूसरे के साथ रह भी नहीं पा रहे। तो मिलना बिछड़ना, सेपरेशन, ये सब चीज़ें कई लोग जो ये मानते हैं कि ये जर्नी external है, उनके जीवन में इस तरीके की चीज़ें जो हैं ज़्यादा देखी गई हैं। सेपरेशन फेज़ में कई लोग जो हैं स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हैं, विपासना जाते हैं, शैडो वर्क करते हैं, कई लोगों से काउंसलिंग्स लेते हैं। वो बस ये चाहते हैं कि ये जो मेरा पर्सन है, ये जो मेरी पर्सन है, इसके साथ मैं सुकून से जो है यूनियन में आ सकूं।
तो बहुत ज़्यादा मैंने देखा कि कई लोग परेशान हैं, दुखी हैं और डिसअपॉइंटमेंट भी उनको बड़ी एक्सपीरियंस होती रहती है, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें उनके रिलेशनशिप में हो जाती हैं। इन लोगों के चार्ट्स को जब मैंने देखा तो इनकी कुंडली में जो ये प्रेम का प्लैनेट है शुक्र, ये मैंने देखा डी वन और डी नाइन चार्ट में, लगन कुंडली या नवमांश कुंडली में। शुक्र या तो इनकी कुंडली में डेबिलिटेटेड था, प्रेम का प्लैनेट या तो नीच था छः नंबर की राशि में, या फिर बुरे स्थानों पर बैठा हुआ था, या तो फिर शुक्र जैसा सौम्य प्लैनेट, इतना सौम्य और प्योर प्लैनेट जो है वो मंगल, शनि ऐसे या राहु, केतु ऐसे ग्रहों के साथ बैठा हुआ था। तो प्रेम का प्लैनेट जो है वो इस तरीके से जो है या तो ख़राब स्थानों में है, या तो नीच का हो रखा है, या तो फिर ऐसे पाप प्लैनेट्स के साथ है या उग्र प्लैनेट के साथ बैठा हुआ है। तो इन लोगों का मैंने ये देखा कि ये लोग डेफिनेटली ये बिलीव करते हैं ट्विन फ्लेम कॉन्सेप्ट को लेके कि कोई बाहर से है उनका डिवाइन पार्टनर, लेकिन क्योंकि शुक्र की स्थिति कुंडली में ठीक नहीं है, इसीलिए उनकी जो प्रेम की स्थिति है वो भी ठीक नहीं है। जिससे उन्हें प्रेम है वहीं पर जो है सारी उलझनें, परेशानियां, तनाव जो है वो बने हुए हैं। कुंडली में जो बारह भाव होते हैं उसमें सेकंड और सेवन्थ ये शुक्र के घर हैं। यहाँ पर जब राहु जैसा प्लैनेट बैठा होता है तब भी जो है इतनी डिज़ायर रहती है उन्हें जीवन साथी या पार्टनर या अपने डिवाइन कनेक्शन को लेके, लेकिन वहीं पर जो है गड़बड़, दुख, परेशानी ये सब चलता रहता है। तो ये डिफरेंस मैंने दोस्तों देखा। यहाँ पर मुझे समझ आया कि जब शुक्र प्रेम का ग्रह बैठा हुआ है बुध के साथ या फिर बृहस्पति के साथ या फिर बहुत ही पॉजिटिव नक्षत्रों में, तो वो लोग जो हैं प्यार को लेके सुकून में हैं। बाहर से भी कोई ना कोई जो भी उनका जीवन साथी है, जिसके साथ भी वो जुड़े हुए हैं, उसके साथ भी सही है उनका।
परंतु वो मानते हैं, इस twin flame journey को मानते हैं। वो मानते हैं कि उनको अपनी एनर्जीज़ को, अपनी क्रिएटिव एनर्जीज़ को चैनलाइज्ड करना है। और जितना वो अपनी क्रिएटिविटीज़ के थ्रू अपनी एनर्जी को चैनलाइज करते हैं, उतना वो ये फील करते हैं कि वो ईश्वर से जुड़ रहे हैं। उनकी आत्मा और करीब है परमात्मा से। एक चेहरे पर शांति, फुल ऑफ़ नॉलेज, सुकून में इन लोगों को मैंने देखा है। परंतु इसके विपरीत जहाँ पर शुक्र की स्थिति, प्रेम के प्लैनेट की स्थिति गड़बड़ है, वहाँ पर भी प्रेम है, लेकिन प्रेम की वजह से ही वो दुखी हैं। यहाँ पर समझ आ रहा है कि ये लोग जो मानते हैं कि ये जर्नी external है, पर दुख ख़त्म ही नहीं हो रहे, बेचैनियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही है। उनका शुक्र, उनका ये जो प्रेम का ग्रह है, क्रिएटिविटी या क्रिएशन का जो ये ग्रह है, जिस तरीके से प्लेस्ड है कुंडली में, राहु के साथ है, मंगल के साथ है, राहु के नक्षत्रों में है, या पाप प्लैनेट की एस्पेक्ट आ रही है, तो ये शुक्र की स्थिति जो खराब हो रखी है ना, ये इस बात का संकेत है कि पिछले जन्मों में भी ये दुखी रहे हैं इसी मामले में। जो ये चाहते थे अपने पार्टनर के साथ, जो ये यूनियन चाहते थे या जिस तरीके का संबंध ये चाहते थे, वो कुछ हुआ नहीं है। और इसी वजह से इस लाइफ में भी ये प्रेम के मामले में जो है स्ट्रगल कर रहे होते हैं, दुख अनुभव कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों को मैंने देखा कि जिससे वो प्रेम करते हैं ना, उसी से वो लड़ने लग जाते हैं। जिससे वो यूनियन चाहते हैं, कई बार वो उसी से लड़ रहे होते हैं, या इनका पार्टनर इनको ब्लेम कर रहा होता है या इनसे लड़ रहा होता है, या फिर बहुत ज़्यादा जो इनकी सेक्सुअल एनर्जी है वो इम्बैलेंस रहती है। अपनी जो शुक्र है वो व्यक्ति की सेक्सुअल एनर्जी भी है, अपनी सेक्सुअल एनर्जी को ढंग से चैनलाइज नहीं कर पाते। सो इस लाइफ में अगर ये मानते हैं कि हाँ बाहर से कोई है ट्विन फ्लेम, बाहर से कोई है डिवाइन पार्टनर, तो एक तो इनको अपने शुक्र को शुद्ध करना है। शुक्र जिन भी पाप ग्रहों के साथ बैठा हुआ है या पाप ग्रह की एस्पेक्ट आ रही है, उससे शुक्र को मुक्त कराना है, शुक्र को पावरफुल करना है। और दूसरा, अपनी सेक्सुअल एनर्जी को जो है वो चैनलाइज्ड करना है। ये दो चीज़ें अगर इन्होंने समझ ली, कर ली, तो बाहर से जिसको भी ये अपना डिवाइन पार्टनर मानते हैं, डेफिनेटली वहाँ पे जो है संभावनाएं बनेंगी इनके यूनियन की। तो मैं तो दोनों को ही, दोनों के प्रेम को समझती हूँ। जो लोग इंटरनली मानते हैं, इवन मैं भी इंटरनल ही मानती हूँ इस जर्नी को, लेकिन मैं उनको भी बहुत ज़्यादा समझती हूँ क्योंकि पाँच सालों में इतने लोगों से बात करी है, उनके प्यार को, उनकी इमोशंस को मैंने फील किया है, महसूस किया है, उनके प्रेम को मैं समझती हूँ। तो बस अगर ये दो चीज़ें हो जाएं, एक,
एक तो वो अपने शुक्र को शुद्ध कर दे,
जहाँ से भी शुक्र के ऊपर किसी तरीके का नेगेटिव एस्पेक्ट आ रहा है, जो भी ख़राब स्थिति बनी हुई है, शुक्र को उस चीज़ से अगर मुक्त कर दिया, शुक्र को अगर बलवान कर दिया, प्लस अपनी सेक्सुअल एनर्जी को क्रिएटिव एनर्जी में कन्वर्ट करके उसको चैनलाइज कर दिया, तो बहुत कुछ जो वो चाहते हैं वो हो जाएगा। ठीक है, और असेंड हो पाएंगे वो, और उनकी एनर्जी जो है वो ऊपर उठ पाएगी, रियल सत्य तक वो पहुंच पाएंगे, क्योंकि सत्य ही शिव है, तो वो सच में शिव तक जो है पहुंच जाएंगे। अंदर यूनियन होगा, बाहर से भी जो वो चाहते हैं वो अपने आप हो जाएगा।
सो बस इस वीडियो में इतना ही। आज शुक्रवार है, अठारह तारीख।
पता नहीं क्यों आज सुबह से ऐसे आई गाइडेंस की इस बारे में बात करो और।
और शुक्र को ही मध्य में रखते हुए बात करो, एक्सप्लेन करो, क्योंकि शुक्र ही प्रेम है और शुक्र ही आपकी जो है क्रिएटिव एनर्जी है। सो दैट्स इट दोस्तों, यही था मेरा आज का वीडियो। आई होप इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ क्लियर हुआ हो। थैंक यू सो मच दोस्तों। जो भी सेशंस मैं करती हूँ उनकी details description box and comment box में पिन है। अगर उनमें से आपको किसी सेशन की ज़रूरत हो तो आप बुक कर सकते हैं। धन्यवाद।